तो guys welcome back to my YouTube channel Ranjan Sharma technical. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसे अक्सर क्या होता है कि आप अपने कंप्यूटर में या फिर लैपटॉप में जब अगर ब्लूटूथ के साथ में कुछ भी जैसे स्पीकर या फिर अपना मोबाइल को कनेक्ट करते हो तो वहाँ पे वो चीज़ें कनेक्ट नहीं हो पाता है, वहाँ not connected लिखा हुआ आता है और साथ ही साथ में कई सारे उसमें एरर आते हैं, जिसमें कि आपके कंप्यूटर में या लैपटॉप में सॉफ्टवेयर होता है यानी कि ड्राइवर उसमें इंस्टॉल होता है, फिर भी आपको ब्लूटूथ के साथ में कनेक्ट करने में समस्या आती है। तो आज हम बेसिकली उसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि यदि आपके कंप्यूटर में या फिर लैपटॉप में अगर कनेक्टिविटी होने के बावजूद भी अगर मोबाइल या फिर स्पीकर एक्स वाई जेड कोई भी एसेसरीज आपके पास है जो कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको प्रॉब्लम रिजॉल्व करने का कोशिश करेंगे। यहाँ तक कि आज मैं आपको इस वीडियो में दो तरीके से आपको मैं बताने वाला हूँ कि आप अपने ब्लूटूथ के साथ में अगर किसी भी डिवाइस को कनेक्ट करना चाहते हो तो आप उसे कैसे करोगे। तो चलिए वीडियो को अंत तक बने रहना और हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो चलिए बढ़ते हैं स्टेप नंबर वन की तरफ। सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के यहाँ सर्च बार में टाइप करना होगा सर्विसेज। यहाँ पे टाइप करने के बाद एक ऑप्शन आएगा सर्विसेज का, इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद पे यहाँ पे कुछ इस प्रकार का डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। इसमें आपको एक सर्च करना होगा। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा ब्लूटूथ ऑडियो गेटवे सर्विस। इस वाले ऑप्शन पे आपको डबल क्लिक करना होगा, यानी कि राइट क्लिक करना होगा। जैसे ही आप राइट क्लिक करते हैं यहाँ प्रॉपर्टीज पे आपको जाना होगा। प्रॉपर्टीज पे आने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे स्टार्टअप टाइप, इस वाले में पहले से ही मैनुअल लिखा हुआ है। यदि आपके सिस्टम में कंप्यूटर में अगर ऑटोमेटिक लिखा हुआ है तो वेल एंड गुड है, अदरवाइज यहाँ मैनुअल है तो आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद पे यहाँ ऑटोमेटिक पे क्लिक करेंगे। ऑटोमेटिक पे क्लिक करने के बाद पे यहाँ आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ रहा स्टॉप्ड, यानी कि स्टॉप जब लिखा हुआ आता है तो यहाँ पे आपको स्टार्ट बटन पे क्लिक करना होगा। हालांकि जब अगर आपका ब्लूटूथ प्रॉपर तरीके से काम करता होगा तो उस टाइम यहाँ पे रनिंग लिखा हुआ आएगा, लेकिन यहाँ पे अभी स्टॉप्ड है, it means कि यहाँ पे ब्लूटूथ प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहा है। तो इसे रिजॉल्व करने के लिए यहाँ पे आपको स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद पे कुछ टाइम यहाँ लेगा और यहाँ पे फिर आपको अप्लाई पे क्लिक करना होगा एंड then okay पे क्लिक कर देना होगा। तो इस प्रकार से यहाँ पे अब आप देख सकते हो ब्लूटूथ ऑडियो गेटवे सर्विस यहाँ पे रनिंग लिखा हुआ आ रहा है। इसके बाद इसमें जो है नीचे का ऑप्शन ब्लूटूथ सपोर्ट का ऑप्शन आ रहा है, ब्लूटूथ सपोर्ट सर्विस, इस वाले पे भी आपको राइट क्लिक करना होगा एंड then properties में जाना होगा। इसके बाद इसको भी आपको यहाँ से ऑटोमेटिक पे क्लिक करके और स्टार्ट कर देना होगा और यहाँ से फिर आपको स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ अप्लाई बटन पे क्लिक करना होगा एंड then okay पे क्लिक करना होगा। ये आपका हो गया मेथड नंबर वन। इस वाले स्टेप को अप्लाई करने के बाद पे आपको एक बार अपने कंप्यूटर को या फिर लैपटॉप को रीस्टार्ट करना होगा। उसके बाद आपका I think problem resolve हो जाएगा। अगर यहाँ से भी नहीं होता है, बढ़ते हैं स्टेप नंबर टू की तरफ। उसके लिए आपको अगेन आपको सर्च में टाइप करना होगा यहाँ पर डिवाइस मैनेजर।
टाइप करने के बाद पे यहाँ पे ऑप्शन आएगा डिवाइस मैनेजर, इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद पे कुछ इस प्रकार से डायलॉग बॉक्स यहाँ पे दिखाई देगा। यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा ब्लूटूथ, इस वाले ऑप्शन पे आपको डबल क्लिक करना होगा। डबल क्लिक करने के बाद पे जो भी है यहाँ पे सारे ब्लूटूथ में जो भी डिवाइस कनेक्टेड होंगे या जो भी यहाँ पे ड्राइवर या सॉफ्टवेयर होगा वो सारी चीज़ यहाँ पे आपको दिखाई देगा। यहाँ पे इंटेल का वायरलेस ब्लूटूथ सॉफ्टवेयर इसमें है, तो इस वाले पे आपको राइट क्लिक करना होगा। जो भी आपके कंप्यूटर में या फिर लैपटॉप में यहाँ पे जो भी सॉफ्टवेयर होगा यानी ड्राइवर होगा जो ब्लूटूथ का है, उस पर आपको राइट क्लिक करना होगा और यहाँ प्रॉपर्टीज़ पे जाना होगा। प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करने के बाद पे यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आपको डायलॉग बॉक्स दिखाई देगा। इसमें यहाँ पे एक ड्राइवर का ऑप्शन दिखाई देगा, इस वाले पे आपको क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिखाई देगा, जैसे आप यहाँ देख सकते हो कई सारे यहाँ पे चार पांच ऑप्शन दिए हुए हैं। अब यहाँ पे क्या करना है कि जो यहाँ पे अपडेट ड्राइवर लिखा हुआ है इस वाले पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन आएगा, एक है सर्च ऑटोमेटिकली फॉर ड्राइवर्स और दूसरा है browse my computers for drivers. यदि आपके पास ब्लूटूथ का कोई भी ड्राइवर सॉफ्टवेयर है तो आप यहाँ से दूसरे वाले ऑप्शन के थ्रू आप यहाँ से अपने कंप्यूटर फाइल से लेकर के और यहाँ पे अपडेट कर सकते हो। लेकिन आपके पास कोई भी ब्लूटूथ ड्राइवर सॉफ्टवेयर नहीं है तो आपको डायरेक्टली यहाँ पे सर्च ऑटोमेटिकली फॉर ड्राइवर्स यानी पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद पे यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा Windows had determined that the best drivers for this is already installed. इसका मतलब है कि हमारे कंप्यूटर में या फिर लैपटॉप में जो सबसे बेस्ट से बेस्ट सॉफ्टवेयर है यानी कि ब्लूटूथ का जो ड्राइवर है वो यहाँ पे पहले से ही इंस्टॉल्ड है, तो इसमें कहीं समस्या नहीं, यहाँ पे ब्लूटूथ प्रॉपरली काम करेगा। तो इस प्रकार से आप भी यहाँ से अपना कर सकते हैं। तो करने के बाद भी यहाँ पे फिर आपको क्लोज पे क्लिक करना होगा। तो इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको दो स्टेप में बताया कि आप अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के ब्लूटूथ कनेक्टिविटी को फिक्स कैसे करेंगे। तो I hope कि जो भी मैंने आपको इसमें सारी चीज़ें स्टेप बताया उस स्टेप को आप फॉलो करेंगे और आपकी प्रॉब्लम जो है रिजॉल्व हो जाएगा। तो मिलते हैं इसी एक नए टॉपिक के साथ में अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।